नमस्कार, मैं हूं CL TALANIA GPC SIKAR से, और GPC SIKAR की ई लेक्चर क्लासेज में आपका स्वागत है। आज का हमारा सब्जेक्ट है Power System -III, जिसका कोड है EE308। और Power System -III में जो टॉपिक आज पढ़ेंगे उस टॉपिक का नाम है type of load and load curve. अब टाइप ऑफ लोड पढ़ने से पहले हम डिफाइन करेंगे लोड क्या चीज़ है, लोड किसको बोलते हैं। तो ऐसी डिवाइसेज या ऐसी युक्तियां जो कि Power System में इलेक्ट्रिकल पावर को ग्रहण करती हैं तथा विद्युत शक्ति का उपयोग करती हैं, लोड या भार कहलाती हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसी जितनी भी जो डिवाइसेज हैं जो कि इलेक्ट्रिकल पावर को यूज करती हैं, इलेक्ट्रिक पावर को रिसीव करती हैं, तो इन सब को हम लोड कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे Types of Load यानी भार के प्रकार, लोड कितने टाइप का होता है। तो हम देखेंगे लोड निम्न प्रकार से होते हैं। जैसे मोटे-मोटे तौर पे हम जो लोड को अलग-अलग टाइप में डिवाइड किया वो है, ए है घरेलू भार या डोमेस्टिक लोड, बी है इंडस्ट्रियल औद्योगिक जो इंडस्ट्री में काम आता है, फिर है सी व्यापारिक भार या कॉमर्शियल लोड जो बाजार में यूज होता है, फिर है नगरीय भार या म्युनिसिपल लोड जो कि मेनतः स्ट्रीट लाइट वगैरह है, इन सब का लोड होता है। फिर है सिंचाई लोड यानी कि इरिगेशन लोड, इरिगेशन सिंचाई के अंदर जो लोड काम में आता है। और एफ है संकर्षण भार यानी ट्रैक्शन, इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन लोड। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो डोमेस्टिक या घरेलू भार है। तो ये सारे के सारे जो घरेलू भार है ये रेजिडेंशियल एरिया आवासीय क्षेत्र के अंदर जितने भी लोड काम में आते हैं वो हैं। जैसे आपका ये हो गया पंखा, fridge, cooler, AC, heater, geyser, mixer, ओवन, घरेलू बिजली के उपकरण, घरेलू बिजली के उपकरण, छोटी मोटर आदि का Load होता है। जो भी अब घरों घरों में जितने भी बिजली से चलने वाले जो साधन हैं सब इसके अंदर आ जाते हैं। इस प्रकार के जो Load के जो उपभोक्ता हैं वो छोटे होते हैं, इनकी जो डिमांड है, मांग है, वो भी कम होती है। इस प्रकार के Load का जो पावर फैक्टर, शक्ति गुणांक है, वो भी लो होता है, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव से लेके पॉइंट सेवन तक होता है। और ये जो Load है इसके अंदर जो शहरी क्षेत्र है, सिटी है, वहाँ पे जो विद्युत निगम द्वारा 24 घंटे विद्युत सप्लाई की आपूर्ति की जाती है, लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्र है उसमें जो टाइम है वो 24 घंटे की अपेक्षा थोड़ा कम होता है। अब इसके बाद में अगला है औद्योगिक भार या इंडस्ट्रियल Load. तो औद्योगिक भार, इंडस्ट्रियल Load, यानी कि जितनी भी इंडस्ट्री है उसके अंदर जितनी भी मोटर है, इंडक्शन मोटर है, सिंक्रोनस मोटर है, जो भी Load इंडस्ट्री से रिलेटेड, जो उद्योग से रिलेटेड जो भी Load है वो इसकी Load के अंतर्गत आता है। तो इंडस्ट्री में सुबह छः बजे से ही कुछ Load तो शुरू हो जाता है और आठ बजे से शिफ्ट शुरू हो जाती है तथा Load एकदम से बढ़ जाता है तथा दिन भर फिर एवरेज Load रहता है। अब नेक्स्ट है व्यापारिक भार या कॉमर्शियल Load. अब कॉमर्शियल Load के अंदर क्या है कि इस प्रकार के Load के अंतर्गत मार्केट का जो Load है वो आ जाता है। लाइटिंग का Load, पंखे का Load, कूलर का Load, एसी का Load तथा छोटे विद्युत साधन इसके अंदर शामिल होते हैं। ये सुबह आठ बजे से रात्रि आठ बजे तक लगभग औसत रहता है। रात को केवल लाइटिंग, रात को केवल लाइटिंग का Load रहता है और इसकी जो डिमांड फैक्टर है वो उच्च होती है। इसके बाद में है नगरीय भार, म्युनिसिपल Load. तो नगरीय भार या म्युनिसिपल Load, इस Load के अंतर्गत स्ट्रीट लाइट या गली या सड़कों पर लगी लाइट तथा जल सप्लाई आपूर्ति के उपयोग में आने वाली मोटरों का Load होता है।
लाइटिंग का डिमांड फैक्टर तथा डाइवर्सिटी फैक्टर लगभग एक समान सा होता है। लाइटिंग सुबह मॉर्निंग में बंद हो जाती है, यानी म्युनिसिपल Load की जितनी भी लाइटें हैं वो मॉर्निंग में बंद हो जाती है। अब इसके बाद में जो है वो है सिंचाई भार यानी इरिगेशन Load, सिंचाई भार। तो सिंचाई भार के अंदर क्या है कि इस Load के अंतर्गत मुख्य रूप से ट्यूबवेल, मुख्य रूप से ट्यूबवेल का Load होता है। तो ट्यूबवेल से सिंचाई करने के लिए, पानी देने के लिए काम में लिया जाता है। कुछ क्षेत्रों में सिंचाई भार औद्योगिक भार से भी ज़्यादा होता है। ट्यूबवेल सामान्यतः रात्रि के दौरान 12 घंटे तक चलाई जाती है। इस Load का डिमांड फैक्टर तथा डाइवर्सिटी फैक्टर लगभग यूनिटी या इकाई होता है। अब नेक्स्ट है ट्रैक्शन Load, संकर्षण भार या ट्रैक्शन Load. इस Load के अंतर्गत ट्रोमवे, ट्रोमवे, ट्रॉली बस, रेलगाड़ी, रेलवे स्टेशन का Load शामिल होता है। यानी कि ट्रेन का, सभी ट्रेनें, ट्रोमवे, ट्रॉली बस और रेलवे स्टेशन का जितना भी Load होता है वो सब ट्रैक्शन Load के अंदर आ जाता है। ये सुबह चार बजे से ट्रेन शुरू हो जाती हैं तथा Load का बढ़ना शुरू हो जाता है। सुबह आठ बजे से Load अधिकतम होता है। दस बजे के बाद आवर्ती घटने से Load घटता है। शाम पाँच बजे के बाद जब कर्मचारी अपने घर लौटते हैं तो ट्रेन के अंदर फिर Load बढ़ जाता है तथा भार बढ़ने लगता है तथा नाइन पी एम नौ रात्रि के नौ बजे के बाद में Load घटता है। तो मध्य रात्रि से लेके और चार ए एम यानी कि सुबह की चार बजे तक, रात्रि की बारह बजे से रात सुबह चार बजे तक का Load काफ़ी कम होता है। तो ये सारे के सारे हमने ये पढ़े, ये सारे के सारे Load थे, टाइप ऑफ Load थे। अब हम पढ़ेंगे Load Curve। Load Curve.
Load curve क्या होता है? तो ऐसा कर्व जो कि विद्युत स्टेशन पर समय के सापेक्ष लोड में जो बदलाव या वेरिएशन होते हैं को दिखाता है या शो करता है को लोड कर्व कहते हैं। ऐसे कर्व जो कि विद्युत स्टेशन पर समय के सापेक्ष लोड में जो भी बदलाव या वेरिएशन होते हैं उनको शो करता है लोड कर्व कहलाता है। पावर स्टेशन पर उपभोक्ता की अनसर्टेन मांग के कारण लोड समय-समय पर बदलता रहता है या वेरी करता रहता है, जिसे वेरिएबल लोड कहते हैं। और लोड कर्व है ये कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे daily load curve, monthly load curve, yearly load curve. तो डेली लोड कर्व भी हो सकता है, मंथली भी हो सकता है और ईयरली लोड कर्व भी हो सकता है। अब हम देखेंगे importance of daily load curve. Daily load curve के इम्पोर्ट जो इम्पोर्टेंस है वो पढ़ेंगे। तो सबसे पहला है पॉइंट इसके अंदर है वो है जो लोड कर्व है ये विभिन्न घंटों में होने वाले बदलाव को शो करता है। दूसरा पॉइंट है लोड कर्व के अंतर्गत आने वाला एरिया, लोड कर्व के अंतर्गत आने वाला area generation unit per day को बताता है, जनरेशन यूनिट पर डे को बताता है। फिर तीसरा पॉइंट है लोड कर्व का उच्चतम बिंदु, लोड कर्व का उच्चतम बिंदु दिन की अधिकतम मांग को शो करता है, दिन की अधिकतम मैक्सिमम मांग को शो करता है। फिर एवरेज जो लोड है उसको भी ये इससे हम निकाल सकते हैं। वो एवरेज लोड होता है area under daily load curve बटे 24 आवर्स। फिर नेक्स्ट इसमें पॉइंट है लोड कर्व से जो आपकी उत्पादित इकाई या जनरेटिंग इकाई की जो साइज है उसको डिसाइड करने में भी हेल्प मिलती है। फिर लोड कर्व ऑपरेशन शेड्यूल को निर्धारित करने में भी हेल्प करता है। फिर लोड जो फैक्टर है वो भी निकाल सकते हैं हम इससे, वो हम एवरेज लोड को निकाल के मैक्सिमम लोड डिमांड से डिवाइड कर दें तो लोड फैक्टर आ जाता है। यानी लोड फैक्टर बिल्कुल एवरेज लोड बटे मैक्सिमम डिमांड। अब मंथली लोड कर्व, का क्या इंपॉर्टेंस है? तो ऊर्जा की दर या एनर्जी की रेट को फिक्स करने में मंथली लोड, ऊर्जा की दर को फिक्स करने में मंथली लोड कर्व बहुत ही उपयोगी साबित होता है। इसके बाद है ईयरली लोड कर्व का क्या इंपॉर्टेंस है। तो yearly load curve annual load factor, वार्षिक भार गुणांक का पता लगाने में लोड कर्व बहुत ही उपयोगी है। यानी कि एनुअल लोड फैक्टर की कैलकुलेशन करने में, पता लगाने में, डिटरमाइन करने में ईयरली लोड कर्व बहुत ही इम्पोर्टेंट है। थैंक्स।